नमस्कार, मैं Dr Ashish Arya MBBS। आज हम बात करेंगे कि Diabetes me hame kis tarah ka aahar Lena chahiye. अगर हम Diabetes ko niyantrit रखना चाहते हैं और लंबे समय तक स्वस्थ रहना चाहते हैं तो हमें संतुलित आहार समझना बहुत ज़रूरी है। संतुलित आहार एक ऐसा खाना होता है जिससे कि कई लोगों को Diabetes नहीं हो रही है और कई बीमारियां नहीं हो रही हैं और साथ-साथ Diabetes नियंत्रित चल रही है। अगर हम संतुलित आहार लेना चाहते हैं तो हमें किसी भी तरह के नए खाने की शुरुआत नहीं करनी है। हमारे घर में जो खाना बन रहा है उसी से संतुलित आहार बना लिया जाता है। हमें इस बात का बहुत ध्यान रखना है कि नया कोई भी खाना शुरू नहीं करना है। संतुलित आहार का मतलब होता है एक ऐसा खाना जिसमें सभी पौष्टिक तत्व हो, सही मात्रा में हो, सही प्रतिशत में हो, जितनी हमें कैलोरी चाहिए हो उसमें उतनी कैलोरी हो, साथ-साथ हमारी उम्र, हमारी बीमारी और हम जिस जगह रहते हैं उसके हिसाब से हो। और ये सब चीज़ें हमारे घर के खाने में आसानी से मिल जाती हैं, इसलिए किसी भी तरह के नए खाने की शुरुआत नहीं करनी है। अगर हम संतुलित आहार समझना चाहते हैं तो हमें पौष्टिक तत्व के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी होना चाहिए। हमारे खाने में दो तरह के पौष्टिक तत्व होते हैं। एक तरह के पौष्टिक तत्व हमें ज़्यादा मात्रा में चाहिए रहते हैं और इनके नाम रहते हैं कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, फाइबर और पानी। और जो पौष्टिक तत्व हमें कम मात्रा में चाहिए रहते हैं उनके नाम रहते हैं विटामिन और मिनरल। जो पौष्टिक तत्व हमें ज़्यादा मात्रा में चाहिए वो भी ज़रूरी होते हैं और जो पौष्टिक तत्व हमें कम मात्रा में चाहिए वो भी ज़रूरी होते हैं। इन सब का संतुलन बनाना बहुत ज़रूरी होता है। हमारे खाने में कुछ पौष्टिक तत्व से हमें कैलोरी मिलती है और कुछ पौष्टिक तत्व से हमें कैलोरी नहीं मिलती है। जिन पौष्टिक तत्व से हमें कैलोरी मिलती है उनके नाम है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट। और जिनसे हमें कैलोरी नहीं मिलती है उनके नाम है मिनरल, विटामिन, फाइबर और पानी। जिन पौष्टिक तत्व से हमें कैलोरी मिलती है वो भी ज़रूरी होते हैं और जिनसे कैलोरी नहीं मिलती है वो भी ज़रूरी होते हैं। स्वस्थ रहने के लिए और Diabetes ko niyantrit रखने के लिए हमारे खाने में सभी पौष्टिक तत्व का होना बहुत ज़रूरी होता है। सभी पौष्टिक तत्व की मात्रा हमें अलग-अलग चाहिए होती है। हमें सभी पौष्टिक तत्व की मात्रा को जानने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर हम सामान्य खाना खा रहे हैं और हमने कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट की मात्रा को संतुलित करना सीख लिया है तो बाकी दूसरे पौष्टिक तत्व की मात्रा अपने आप ही संतुलित हो जाती है। तो संतुलित आहार समझने के लिए हमें सिर्फ तीन नाम याद रखने हैं, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स और फैट। बाकी के नाम अगर हम ध्यान नहीं रखते हैं तो भी हम संतुलित आहार आसानी से बना सकते हैं। हमारे एक दिन के खाने में 60 से 70% कैलोरी कार्बोहाइड्रेट से होनी चाहिए, 20 से 25% कैलोरी फैट से होनी चाहिए और 10 से 15% कैलोरी प्रोटीन से होनी चाहिए।
हम किसी भी खाने को अगर वजन से नापेंगे तो मुश्किल रहेगा, लेकिन अगर हम खाने को प्रतिशत में नापेंगे तो आसान रहेगा। हम चाहे वेजिटेरियन हो या नॉन वेजिटेरियन हो, हमारे घर में चावल रोज़ बनते हो, रोटी रोज़ बनती हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। Diabetes सभी तरह के खाने से नियंत्रित हो सकती है। हमें सिर्फ कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट से कैलोरी प्रतिशत कितना लेना है ये पता होना चाहिए। कई लोग Diabetes को ठीक करने के लिए कुछ ऐसी दवाई ढूंढने की कोशिश करते हैं जिससे उनकी Diabetes हमेशा के लिए ठीक हो जाए, लेकिन Diabetes की ऐसी कोई भी दवाई कहीं भी नहीं आती है और ऐसा संभव भी नहीं है, क्योंकि Diabetes का जो प्रमुख कारण है वो है संतुलित आहार नहीं लेना, और जब तक हम कारण को ठीक नहीं करेंगे तो दवाई कारगर नहीं होती है। Diabetes का प्रमुख कारण होता है खाने में प्रोटीन से कैलोरी के प्रतिशत की कमी। कई सालों तक जब प्रोटीन से कैलोरी के प्रतिशत की कमी रहती है खाने में तो Diabetes शुरू हो जाती है। हमारे एक दिन के खाने में प्रोटीन से कैलोरी के प्रतिशत कम से कम 10 से 15 परसेंट होना चाहिए। जब प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत कई सालों तक 5 से 7 परसेंट होता है तो Diabetes शुरू हो जाती है। अगर हमारे खाने में प्रोटीन की मात्रा सही है लेकिन प्रोटीन से जो कैलोरी का प्रतिशत है वह कम है, यानी 5 से 7 परसेंट है, तो हमें प्रोटीन कम मिलता है और इसी तरह से Diabetes होती है। हम कई बार ये सुनते हैं कि पहले के लोगों को Diabetes कम था, अभी ज़्यादा हो गया है। इसका सबसे बड़ा कारण है कि पहले के लोगों के खाने में प्रोटीन से जो कैलोरी का प्रतिशत था वो ज़्यादा था, यानी सही था 10 से 15 परसेंट, और आज ये बहुत कम हो गया है। पहले के लोग होटल में दही बड़े खाते थे जिसमें प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत 20 से 25 परसेंट रहता था। आज होटल पे लोग समोसे खाते हैं जिसमें प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत एक प्रतिशत रहता है। पहले जो रोटी बनती थी वो मोटी बनती थी और अब पतली बनती है। मोटी रोटी में अगर एक चम्मच घी लगाते हैं और पतली रोटी में एक चम्मच घी लगाते हैं तो प्रोटीन से जो कैलोरी का प्रतिशत मोटी रोटी में रहेगा वो ज़्यादा रहेगा और पतली रोटी में कम रहेगा। गेहूं के आटे में प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत 10 प्रतिशत रहता है। हम मोटी रोटी खाएं या पतली रोटी खाएं, दोनों में ही प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत सामान्य ही रहेगा। लेकिन अगर हम रोटी में घी लगाते हैं तो प्रोटीन से कैलोरी के प्रतिशत में कमी आती है। एक गेहूं की पतली रोटी जो कि 30 ग्राम से बनी है, उसमें अगर एक चम्मच घी डाला जाता है तो प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत सात प्रतिशत हो जाता है। वहीं अगर एक गेहूं की मोटी रोटी में अगर एक चम्मच घी डाला जाता है तो प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत नौ परसेंट रहता है। दो परसेंट का अंतर आता है मोटी और पतली रोटी में। ये दो परसेंट का अंतर Diabetes में बीस परसेंट का अंतर कर सकता है। इसलिए हम अगर पतली रोटी खा रहे हैं तो घी की मात्रा हमें कम रखनी चाहिए। पहले के लोगों के खाने में दाल और दाल से बनी हुई चीज़ें रोज़ होती थी।
आजकल के खाने में दाल और दाल से बनी चीज़ें हफ्ते में दो या तीन बार ही रहती हैं। दाल का उपयोग कम होना भी Diabetes का एक प्रमुख कारण है। अगर हम चार रोटी और एक कटोरी लौकी की सब्जी खाते हैं, रोटी में घी लगा हुआ है और लौकी की सब्जी में थोड़ा सा तेल है, तो प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत रहेगा सात से आठ परसेंट। और अगर हम तीन रोटी के साथ एक कटोरी छोले खाते हैं तो प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत रहेगा बारह से तेरह परसेंट। तो यही अंतर हमें समझना जरूरी है। हमारे घर में जो खाना बन रहा है उसी में थोड़ा सा बदलाव लाना है, अलग से कोई भी नए खाने की ज़रूरत नहीं है, बस सही खाने की जोड़ी बनाना है जिससे कि हमारा प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत 10 से 15 परसेंट बना रहे। Diabetes में क्या खाना सही है, क्या खाना गलत है, ये कई तरीके से देखा जाता है। कई लोग खाने को ग्लाइसेमिक इंडेक्स में देखते हैं, ग्लाइसेमिक लोड में देखते हैं, उसमें कितनी कैलोरी है ये देखते हैं, लेकिन ये तीनों चीज़ें जो हैं वो उपयोग करना थोड़ा सा मुश्किल रहता है। हमारे खाने में प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत कितना है, इस फॉर्मूले का अगर हम उपयोग करते हैं तो कुछ आसान हो जाता है। Diabetes में कोई भी खाना कितना फ़ायदा करेगा, कितना नुकसान करेगा, ये चार बातों पर निर्भर करता है। हम जो खाने की चीज़ ले रहे हैं उसकी मात्रा हमने कितनी ली है, साथ साथ हम जो खाना ले रहे हैं उसमें जो पौष्टिक तत्व हैं वो Diabetes के लिए कितने फ़ायदेमंद हैं और हमें उनकी ज़रूरत कितनी है। तीसरा, हम जो खाना ले रहे हैं उसके साथ और भी खाने हम कौन-कौन से लेते हैं। चौथा ये है कि हम उसे एक दिन में कितना लेते हैं, हफ्ते में कितने बार लेते हैं या महीने दो महीने में कितने बार लेते हैं। हमें इन चार बातों का ध्यान रखना है और निर्णय लेना है कि Diabetes में कौन सी चीज़ फ़ायदा कर रही है, कौन सी चीज़ नुकसान कर रही है। सबसे पहले हम गुड़ को लेंगे। कई लोगों को ऐसा लगता है कि Diabetes में वो शक्कर को छोड़कर गुड़ चालू कर सकते हैं। उनका ये सोचना होता है कि गुड़ नेचुरल है और शक्कर नेचुरल नहीं है, इसलिए Diabetes में गुड़ उनको फ़ायदा कर सकता है। लेकिन ये एक बहुत बड़ी गलतफहमी होती है। Diabetes में गुड़ और शक्कर दोनों ही बराबर नुकसान करते हैं। Diabetes में वो सब चीज़ें नुकसान करती हैं जिनमें कार्बोहाइड्रेट यानी शुगर की मात्रा सत्तर प्रतिशत से ज़्यादा हो, कार्बोहाइड्रेट यानी शुगर से कैलोरी का प्रतिशत नब्बे प्रतिशत से ज़्यादा हो, प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत कम हो यानी पाँच परसेंट से भी कम हो। गुड़ और शक्कर दोनों ही गन्ने के जूस से बनते हैं। शक्कर में कार्बोहाइड्रेट यानी शुगर से कैलोरी का प्रतिशत सौ परसेंट रहता है, वहीं गुड़ में कार्बोहाइड्रेट यानी शुगर से कैलोरी का प्रतिशत निन्यानवे परसेंट से ज़्यादा रहता है।
गुड़ में शुगर की मात्रा निन्यानवे परसेंट रहती है और शक्कर में सौ परसेंट रहती है। यह हमने देखा गुड़ और शक्कर में कोई खास अंतर नहीं होता है, इसलिए हम ये कह सकते हैं कि गुड़ और शक्कर Diabetes में बराबर नुकसान करता है। गुड़ का ग्लाइसेमिक इंडेक्स बयासी रहता है और शक्कर का ग्लाइसेमिक इंडेक्स सौ रहता है। कई लोगों को ऐसा लगता है कि गुड़ का ग्लाइसेमिक इंडेक्स शक्कर से 20 पॉइंट कम है तो गुड़ Diabetes में खाया जा सकता है, लेकिन ये एक बहुत बड़ी गलतफहमी रहती है। Diabetes में कोई भी चीज़ फ़ायदा करेगी या नुकसान करेगी, ये केवल ग्लाइसेमिक इंडेक्स से नहीं देखा जाता है, बाकी और चीज़ों पर भी ध्यान दिया जाता है, जैसे कि उसमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कितनी है, कार्बोहाइड्रेट से कैलोरी का प्रतिशत कितना है और साथ साथ प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत कितना है। Diabetes में क्या फ़ायदा करेगा, क्या नुकसान करेगा, इस बात पर भी निर्भर करता है कि हमारी Diabetes कितनी नियंत्रित चल रही है। कुछ लोगों की Diabetes इंसुलिन इंजेक्शन और दवाइयों के बाद भी संतुलित नहीं हो पाती है। कुछ लोगों को दवाई लेना पड़ती है Diabetes को नियंत्रित करने के लिए, और कुछ लोगों की Diabetes जो रहती है वो बिना दवाई के नियंत्रित चल रही है, और कुछ लोगों को Diabetes जो है वो बॉर्डर लाइन पे है। तो ये चारों के लिए अलग-अलग डाइट रहती है, जो कि आप संतुलित आहार समझ जाएंगे तो उसको आसानी से बना पाएंगे। जिनकी Diabetes बिल्कुल भी नियंत्रित नहीं है, उन्हें अपने खाने में प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत 15 से 17 परसेंट रखना होता है। जिनकी Diabetes दवाई गोली से नियंत्रित चल रही है, उन्हें अपने खाने में प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत 13 से 15 परसेंट रखना होता है। और जिनकी Diabetes जो है बिना दवाई के नियंत्रित चल रही है, उन्हें अपने खाने में 10 से 13 परसेंट प्रोटीन का कैलोरी का प्रतिशत रखना होता है। खाने में प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत निकालना बहुत ही आसान होता है। थोड़ी बहुत प्रैक्टिस करेंगे तो हम आसानी से इसे सीख जाएंगे, क्योंकि इसमें हमें किसी भी चीज़ को नापने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा गणित लगाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि रोटी जो होती है उसमें 10 परसेंट कैलोरी होती है प्रोटीन से, उसमें एक चम्मच घी लगा देते हैं तो प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत सात परसेंट होता है। पराठे में कैलोरी का प्रतिशत सात से आठ परसेंट रहता है। पूड़ी में प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत जो रहता है वो चार से पाँच परसेंट रहता है। जो हम नियमित जो खाना खा रहे हैं, हमें पहले उसी का ही सीखना है। जो हम कभी कभार खाना खाते हैं, हम उस पर अभी ध्यान ना दें, पहले ये चीज़ सीखें, इसके बाद वो वो भी सीख जाएंगे। अगर हमने पूड़ी खाई है और साथ में एक सब्जी खाई है जिसमें तेल तैर रहा था, यानी तेल की तरी वाली सब्जी खाई है, तो हम इसका प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत निकालेंगे। पूड़ी में प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत होता है चार से पाँच परसेंट और तरी वाली सब्जी का रहेगा करीबन दो से तीन परसेंट। दोनों हमने मिला के खाया है तो करीबन तीन से चार परसेंट आएगा, यानी इन दोनों चीज़ों का प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत बहुत कम होता है। और अब हम जानेंगे कड़ी पूड़ी का प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत कितना आता है।
पूड़ी में प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत चार से पाँच परसेंट रहता है और कड़ी में प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत तीस से चालीस परसेंट रहता है। दोनों चीज़ मिला के खाते हैं तो प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत 10 से 12 परसेंट के आसपास आता है, क्योंकि हम पूड़ी ज़्यादा मात्रा में खाते हैं और कड़ी थोड़ी सी कम मात्रा में खाते हैं। यहाँ हमने देखा दो अलग अलग चीज़ों के साथ प्रोटीन से कैलोरी के प्रतिशत में कितना अंतर आया है, यही हमें सीखना है। अब हम जान लेते हैं भारत में पहले जो पूड़ी बनती थी और अब जो पूड़ी बनती है उनमें क्या अंतर होता है। भारत में जब पहले पूड़ी बनती थी तो उसमें गेहूं के आटे के साथ साथ मूंग दाल के छिलके और मूंग दाल भी डाली जाती थी, जिससे प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत बढ़ जाता था और साथ साथ उसमें फाइबर की मात्रा भी ज़्यादा होती थी, जिससे कि फैट का एब्जॉर्प्शन कम होता था और इससे प्रोटीन कैलोरी का प्रतिशत और भी बढ़ जाता था। कई लोगों को ऐसा लगता है कि Diabetes में गेहूं की रोटी नुकसान करती है और ज्वार बाजरे की रोटी फ़ायदा करती है, लेकिन ऐसा नहीं है। Diabetes में चाहे हम गेहूं की रोटी खाएं, बाजरे की खाएं, रागी या मक्की की रोटी खाएं, सबका फ़ायदा और नुकसान Diabetes में लगभग बराबर होता है। गेहूं, मक्के, बाजरे की रोटी में सब में प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत लगभग 10 परसेंट रहता है और ग्लाइसेमिक इंडेक्स भी सबका लगभग बराबर होता है। यहाँ हमें एक बात ध्यान रखनी है कि अगर हम किसी भी तरह की रोटी के साथ सिर्फ सब्जी खाएंगे और दाल नहीं खाएंगे तो प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत कम हो जाएगा। इसलिए ये बात हमें ध्यान रखना है कि रोटी के साथ दाल होना ज़रूरी है, क्योंकि दाल में प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत लगभग 28 परसेंट रहता है और रोटी के साथ हम दाल खाते हैं तो प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत 12 से 15 परसेंट हो जाता है। जो लोग नॉनवेज रोज खाते हैं या अंडे रोज खाते हैं उन्हें रोज दाल खाने की ज़रूरत नहीं होती है। जब वे नॉनवेज नहीं खा रहे हैं तो कभी-कभार दाल ले सकते हैं, उनके लिए दाल इतनी ज़रूरी नहीं होती है। लेकिन शाकाहारी खाने में दाल का होना बहुत ज़रूरी है। अब सवाल ये उठता है कि कुछ लोग Diabetes में गेहूं की रोटी कम करने को क्यों कहते हैं। गेहूं की रोटी दो प्रकार के आटे से बनती है, एक मैदे के आटे से और दूसरे गेहूं के पूरे आटे से। तो मैदे की रोटी जो होती है उससे Diabetes बढ़ती है अगर हम ज़्यादा मात्रा में लें, लेकिन अगर गेहूं की पूरे आटे से जो बनी गेहूं की रोटी है वो खाते हैं सीमित मात्रा में तो वो नुकसान नहीं करती है। दुनिया में अधिकतर जगह मैदे की ब्रेड यानी मैदे की रोटी का उपयोग होता है। अधिकतर लोग गेहूं के पूरे आटे से बनी रोटी के बारे में नहीं जानते, इसलिए वो Diabetes में गेहूं की रोटी को कम करने को बोलते हैं। अब हम बात करेंगे कि Diabetes में हमें बादाम खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए।
Diabetes में कोई भी खाने की चीज़ फ़ायदा करेगी या नुकसान करेगी, ये वही चार बातों पर निर्भर करता है। हम कितनी मात्रा में ले रहे हैं, हफ्ते या महीने में या दिन में हम कितने बार लेते हैं, साथ साथ हमारे खाने में उस खाने के अलावा और कौन कौन सी चीज़ है और हमारे Diabetes में उसकी कितनी आवश्यकता है। बादाम में जितने भी पौष्टिक तत्व होते हैं वो हमें सामान्य खानों में आसानी से मिल जाते हैं। अगर हमें स्वस्थ रहना है तो बादाम के बिना भी हम स्वस्थ रह सकते हैं। बादाम खाना ज़रूरी नहीं होता। बादाम में 70% कैलोरी फैट से होती है और भारतीय खाने में वैसे ही फैट की मात्रा ज़्यादा रहती है, तो Diabetes में अगर हम बादाम खाते हैं तो फैट हमें ज़्यादा मिलेगा जो कि Diabetes में नुकसान करेगा। बादाम में 14% कैलोरी प्रोटीन से होती है। वहीं दाल में अगर हम देखें तो 28% कैलोरी प्रोटीन से होती है, यानी दालों में प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत बादाम से ज़्यादा होता है, यानी दालों से हमें आसानी से प्रोटीन मिलेगा। अगर हफ्ते में एक दिन हम 2 या 3 बादाम खाते हैं तो वो नुकसान नहीं करेंगे, लेकिन अगर हम Diabetes में रोज़ 5 से 6 बादाम खा रहे हैं तो वो नुकसान करेंगे। अब हम बात करेंगे कि Diabetes में हमें चावल खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए। Diabetes में अगर हम चावल खाना चाहते हैं तो हमें रोटी की मात्रा कम करनी होती है। Diabetes में चावल हो या रोटी हो, दोनों ही के नुकसान और फायदे बराबर होते हैं। खाने की थाली में चावल हो या रोटी हो, उसके साथ दाल का होना बहुत ज़रूरी है अगर हम शाकाहारी हैं। और अगर हम नॉनवेज रोज़ खाते हैं तो दाल नहीं भी खाएंगे तो भी चलेगा। सब्जी साथ में होनी चाहिए, लेकिन दाल और नॉनवेज को हटा के अगर सब्जी लेते हैं हम Diabetes में तो ये नुकसान करता है। कभी कभार सब्जी रोटी खाइए तो वो नुकसान नहीं करेगी, लेकिन अगर हम रोज़ ही सब्जी रोटी खाते हैं और दाल और नॉनवेज नहीं खाते हैं तो Diabetes में नुकसान करेगा। Diabetes में शहद हो या फिर खजूर हो, ये चीज़ें भी नहीं खाना चाहिए क्योंकि ये भी नुकसान करती हैं। अब हम बात करेंगे कि Diabetes में हमें फल खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए। जिनकी Diabetes नियंत्रित चल रही है दवाइयों से या बिना दवाइयों से, या जिनकी Diabetes बॉर्डर लाइन पे है, वे लोग फल खा सकते हैं 200 से 250 ग्राम। लेकिन जिनकी Diabetes बिल्कुल भी नियंत्रित नहीं चल रही है, इंसुलिन इंजेक्शन लगाने के बाद भी उन्हें फल खाना है या नहीं खाना है वो केवल और केवल डॉक्टर से पूछ के ही लेना है। Diabetes में फल खाने का समय भी मायने रखता है। जैसे कि हम 2 बजे दिन में खाना खाते हैं, इसके बाद 8 बजे खाते हैं, तो इसके बीच में हमें फल खाना चाहिए, यानी 5 से 6 के बीच में हम फल खाएंगे तो फ़ायदा करता है। खाने के साथ फल खाते हैं तो नुकसान करेगा। Diabetes में हमें फल की मात्रा सीमित रखनी होती है। 100 से 200 ग्राम फल एक दिन में काफ़ी रहते हैं Diabetes के लिए। Diabetes में अगर हम पपीता खाते हैं जिसमें कैलोरी कम होती है और कैल्शियम ज़्यादा होता है, ये हमें फ़ायदा करेगा। Diabetes में क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए, इसके बारे में अगर आप कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो सवाल पूछ सकते हैं।
Thank you. मिलते हैं अगले वीडियो में।